नुश्कार दोस्तों क्या आपको पता है कि इस धर्ती पर दो चाइना है या यू कहें कि दो ऐसी सरकारे हैं जो चाइना पर सासन करने का दावा करती हैं चाइना की वस्तविक सरकार लेजिटमेट सरकार होने का दावा करती हैं अगर आप नहीं पता है तो इस वीडियो में हम तो इंग्लिज चैनल इजी इंग्लिज तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह आप चाइना का मैप देख रहे हो चाइना के बारे में कुछ बेसिक बात हैं हम लोग पहले देख ले चाइनीज रेवोलूशन को समझने के पहले थोड़ी बहुत चाइना के बारे में कुछ बेसिक सबसेदेख आवादी है पुरे दुनिया में कि इकॉनमी की जहां तक बात है तो अकॉनमी में वह नंबर दो पर है फिलहाल और चौर ट्रिलियन डॉलर की कोनमी है अमेरिका और उसके बाद चाइना का नंबर है 14 देशों से इसका लैंड बॉर्डर मिलता है है ना मंगोलिया रसिया अपना प्यारा भारत है निपाल है म्यानमार तो यह चोटी-चोटी बात है हम लोग देखते हैं चाहिना के बारे में सबसे पहले पॉपुलेशन है 1.4 बिलियन जैसा आप यहां देख पा रहे हैं लगभग 140 करोड दुनिया में नंबर एक एरिया है 95,097,000 किलोमीटर कैपिटल है बिजिंग यहां पर एक बात आपको जाननी चाहिए कि बिजिंग का जो पुराना नाम था यहां आप उपर नौर्थ में देख रहे हैं यह आप जो देख रहे हो यह बिजिंग है बीजिंग का पुराना नाम पेकिंग था, ये नाम ध्यान रखेंगे, आगे इसकी बारवार जिक्राने वाला है बीजिंग को पहले पेकिंग कहा जाता था, देखो पहले मैं कुछ महत्पुन शहर आपको दिखा दूँ ये आप यहाँ पर इस्ट में संगाई देख रहे हैं, एक और बहुती मसूर सहर संगाई के बगल में नैंजिंग और आप यहाँ पर वुहान देख रहे हैं जहां से ये कुरोना वाइरस निकला है साउथ में अगर आप आजाओगे तो दो महत्पुन शहर है, एक यहाँ पर होंग कॉंग आपको दिख रहा है और एक ये सहर है गौंग जू तो ये महत्पुन शहर है, एक सहर जो है, यह यहाँ चुंकिंग है, यह जो आपको दिख रहा है चुंकिंग तो ये सारे शहर और एक यृ 않 पर यनान नाम का एक सहर है यनान इसका जिक्राने वाला है आगे हम लोग दुबारा मैप को देखेंगे फिल्हाल मैं बस एक वर बता दे रहा हूं तो नूर्थ में बिजिंग है और सौथ में गौंगजु है और यहाँ पर बीच में जो आप द करेंसी है युवान, वहां के मुद्रा, चार महत्पुन नदियां है, यांग जी है, यलो रिबर है, परल है और शांगपो है, शांगपो को ही हम लोग ब्रह्म पुतरा कहते हैं, जो पहली नदी आप देख रहे हैं, यांग जी, ये सबसे बड़ी नदी है, एसिया की सबसे ब नाइल है आपका अफरिका में, और एमेजन है सौथ अमेरिका में, और उसके बाद तीसरे नमबर पर, दुनिया में तीसरे नमबर पर यांग जी, एसिया का पहले नमबर पर, ये लो रिबर, ये बहुती मसूर नदी है, बहुती महत्पुन नदी है, ये जो आप देख रह पनपी है, पली बड़ी है, यह जो नीचे आप यहां पे नदी देख रहा है, चुंकिं के पास, वुहान से होते हुए, यह जो नदी है, यह यांग olacak। यह जाता है। यह जो यह जो के बाणा को शोड की काफी नुक्शान होता है alm को। ये जो उपर का हिस्सा देख रहा है मंगोलिया और चाइना के बीच का जो हिस्सा है ये आपका गोबी डेजर्ट है गोबी रिगिस्तान है और ये वाला जो हिस्सा है जो चाइना का वेस्टर्न हिस्सा है ये टकला माकन है दो महत्पुन रिगिस्तान वेस्ट साइड में टकल यह कुछ महत्पुन्ट नाम है जो आपको चाइना के बारे में जानने चाहिए चलिया के बढ़ते हैं डेज़ाट जैसा मैं भी कह रहा था गोभी और टकला माकन लेंग्वेज है मेंदरीन मेंदरीन वह की भासा हो गई जीडीपी है 14 ट्रिलियन डॉलर्स की जो की दुनिया क है चाहिदरिए करे चाहिए एक बाता उर्म के जो अधिक आवादी रोड़े में जितने महत्पुन्थ सब इधर हैं इस साइड मैं मैं वेस्ट मेरे के यह अक्षाई चीन जो हमारा कस्मीर का वो हिस्सा जो इनों ने कबज़ा किया हुआ है और पाकिस्तान उपर में काफी सारे देश कि रिगिस्तान तजकिस्तान है। आगे उसको देखने वाले हम लोग, तो जो चाइना की मुख्य अबादी है, वो इधर रहती है, चाइना के पूरव वाले भाग में, यहाँ पर आप देख रहे हैं यलो रिभर देख रहे हैं और यह आप यांगजी रिभर देख रहे हो, तो इसी एरिया में ज्यादा करके अ मजनी अवशक थी, चलिए आगे बढ़ते हैं, यह देखो, आप यह इस टेसिया का मैप देख रहे हैं, कुछ महत्पुन देश आपको नजर आ रहे हैं, यहाँ आपको जपान दिख रहा है, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, मंगोलिया, रसिया, कुल 14 देशों के साथ, यह यह करता है चाइना, जिनमें अपना प्यारा भारत भी है, यह पाक अधिकरित कुल आप देख रहे हैं, और यहाँ पर यह अक्षाई चीन वाला हिससा देख रहे है, यही जो हिस्सा है, यह यह टकला माकन, चाइना का जो विस्ट है, और यह इस और यह इस अगोबी दे तो उसी नाम से आप देख रहे हैं बर्मा के नाम से हलांकि आज इसको व्यतनाम कहते हैं थाइलेंड के साथ चाइना बॉर्डर से नहीं करता यहां पर देखो लाउस है यहां व्यतनाम है और शारी मयानमार माफ करें बर्मा का पुराना नाम मेरमान है यहां व्यतनाम है यह से और यह म्यानमार है ठाइलेंड के साथ बॉर्डर से नहीं करता चाहिना डाइरेक्ट लेंड बॉर्डर से नहीं करता है चलिए आगे बढ़ते हैं कि यह कुछ महत्पुन नाम है सन्यात से नियों की सिकाई जब हम लोग पुरी चाइनीज रेवोलूशन को पढ़ लेंगे तो वापस इस जगह पर लोटेंगे और मैं चाहूंगा कि यह जो साल के नाम लिखे वे ठाइस बीयाली से ठाइस साथ यह आप खुद से दिमाग पर यह जानने का प्रयास करेंगे कि वह कौन-कौन से महत्पुन घटनाई इन वर्सों में घटी है तो चलिए देखे चाइना की अर्ली चाइना चाइनीज रेवोलूशन तो भाई बीशवी सदी की बात है आज से कुछ साल साल पहले की बात है उसके पहले हमें थोड़ा अर्ल लग राजवनसो का सासन था अलग अलग डाइन अस्ति को हराकर खतम करके चिंग डाइनिस्टी का वहां सासन आ गया首-ं Lynd S64 में और यह जो चिंग डाइनिस्टी है यह 1644 से लेकर 1911 तक इनी का सासन रहा चाइना पर चिंग का यह आखरी इंपेरियल डाइनस्टी थी राज सत्ता थी राज परिवार थी जिसके बाद चाइना में राज सत्ता का हमेशा हमेशा के लिए 1911 में समाप्थी हो गया खात्मा हो गया तो ये चिंग डाइनेस्ट्री आई थी 1644 में, चाइना कमजोर पड़ा अखिरकार विदेशी शक्तियों के सामने इनी के दौर में, चिंग डाइनेस्ट्री के दौर में ही ये चाइना कमजोर हुआ, 2000 वर्सों से सफलता पुर्वा का अलग अलग राजवन्स वहां सासन कर रह जो है, विश्वी सदी में आकर तूट गया और रासत्ता के खिलाफ अंदोलन होता है, रासत्ता को खाल कर फेक दिया जाता है, इसमें कुछ महत्पुन घटनाय घटी है, देखिए, पंद्रहवी सदी से ही विदेशी आना सुरू कर चुके थे चाइना में, सबसे पहले मजबूत नहीं किया था, जबकि ये आप देखते हो चाइना काइस्ट और सौथ में पानी ही पानी है, लेकिन इन्होंने अपना नेवी मजबूत नहीं किया, और नेवी मजबूत नहीं करने के कारण चिंग डाइनेस्ट्री को बहुत सारा हार का सामना करना पड़ा, खेर उस बर बात करते हैं, तो विदेशी सक्तियां आना सुरू कर चुकी थी, 15 सदी से ही, पॉर्तिगीज, ब्रिटिज, फ्रेंज, नमाम लोग आते थे, व्यापार करते थे, 1838 की घटना है कि जो ब्रिटिज लोग थे, उन्होंने यहाँ ओपियम का व्यापार सुरू किया, ओ सत्ता को मानना पड़ता था, इनके आगे जुकना पड़ता था, लेकिन असली जो चिंग डाइनिस्टी और वेस्टरन पावर के बीच का जो जगड़ा शुरू हुआ, वो यहाँ से शुरू हुआ, 1838 की घटना, 1838 में ओपियम का इंपोर्ट है ना, अंग्रेज लोग जो वो चाइना में ओपियम लाला कर बेच रहे थे, और हलत यह हो गई थी कि वहां की पूरी यूवा पिढ़ी जो है, पूरी तरह ओपियम के गिरफ्त में आ गई है ना, हर जगह यह जो आप देख रहो तस्वीर इसको ओपियम डेन कहते थे, ओपियम डेन, नीचे वाली जो अब तस्वीर देख रहे हैं, जैसे हुका बार वेगरा कैसा होता है उस तरीके का, देखो यहां लोग बैठे हुए हैं ना, और यह ओपियम का सेवन कर रहे हैं, पूरी चाइना इस तरह से जो है बरवाद हो रही थी नसा करके, तो चिंग डाइनिस्टी के एक अधिकारी ने, 1838 में क्या किया, कि ब्रिटिस के ओपियम के एक जहाज को आग लगा दिया, लगबग 20,000 डबे जो थे उनको आग लगा दिया, और यहां पर इसी घटना के बाद ब्रिटिस सासन में और चिंग डाइनिस्टी में युद सुरू होता है, फर्स्ट ओपियम वार होता है, फर्स्ट ओपियम वार, यह नाम याद रखेंगे, चैना के इतिहास का एक महत्पुर्ण नाम है, किनके किनके बीच हुआ, चिंग डाइनिस्टी के बीच, और अंग्रेजों के बीच, किसलिए भाई, अंग्रेज ओपियम बेशना चाहते थे, चिंग डाइनिस्टी चाहती उपियम वार कब हुआ था 1949 से 1942 तक फिर 1960 में सकेंड उपियम वार होता है फिर से चिंग डाइनिस्टी और अंगरीजों के बीच में इसमें भी उनको हार का सामना करना पड़ता है तो ये धीरे धीरे ये सरकार बहुती कमजोर ये रासत्ता बहुती कमजोर हो गई थी लोगों का आम चाइनिज नागरीकों का भरोशा इस राज परिवार में खतम होता जा रहा था अच्छे एक और महत्मुन बाद ये जब पश्मी देश यहां पर आ रहे थे वेस्टरन इंपेरियल पावर्स आ रहे थे तो वो नाकिवल व्यापार कर रहे थे बलकि वो क्रिश्चन इ नरीज के खिलाफ भी एक जन्मानस एक गुसा एक नफरत की भावना चाइनिजों में पैदा हो रही थी उपर से राज सत्ता से नाराज गी थी कि भाई आप देश सम्हाल नहीं पा रहे हो विदेशियों के सामने घुटने टेक रहे हो तो इन्ही घटना ये घटनाएं हैं आपकी सारी उनिश्वी सदी की 1849 में जब पहला ओपियम वार शुरू हुआ उसके बाद से चिंग डाइनेस्टी का पतन धेरे धेरे शुरू हो गया देखते हैं घटनाओं को देखिए 2000 साल का इंपेरियल डाइनेस्टी था 2000 से अधिक वर्सों से राश चत्ता थी मिंग डाइनेस्टी को ओभर थ्रो किया 1644 में जैसे हमने अभी देखा 1911 तक शासन रहा चिंग डाइनेस्टी का 1500 से 1800 के बीच में वेस्टर्न इंपेरियल पावर्स जो पस्मी देश की जो ताक्ते थी वो इंपेरियल कॉलनी बनाने वाली जो सक्तिया थी इंग्लैंड था फ्रांस था यह सब आने लगे Christian मिसनरी जाएं वो प्रीच कर रही थी Islam को इसलाम का प्रचार प्रशार कर रही थी और Chinese को बदल रही थी Christianity में 28 सदी के अंतक British ने क्या कर दिया कि ओपियम मंगाना शुरू कर दिया चाइना में फर्स्ट अपियं में वार होता है एठार से उनचालीच से लेकर एठार से बीच में, इसमें भी बहुत बुरे हर का सामना करना पड़ता है और इतना ही नहीं इसके बाद वेश्ट से तो हमला हो रहा था सो ही रहा था, अब इन्होंने भाई जपान ने पस्मी सकतियां तो आकर हमला कर रही तो ठीक है लेकिन यह Νवासे जपान ने जपान की सकतिय बढ़ गई श्यपान ने भी चैना पे हमला कर दिया सीनों का मतलब होता है चैनि जफी डपनीज वार हुआ 1894 में फर्स्ट, सकेंड होता है 1937 में आगे हम लोग देखेंगे इसको, बहुत ही मसूर घटना है ये, World War II से जुड़ावा घटना है, तो चाइना और जपान के बीच में घटना हो, अच्छे एक बात और है कि जो चाइनीज लोग हैं, उनमें जपान के प्रती एक विशेश दुरा अगरा है, वो उसका भी एक महत्मुन रोल है, तो उसका ध्यान रखेंगे, फिलहाल बस ये समझना है कि 1894 में पहला चाइनीज जैपनी जूद हुद हुआ, चलि आगे बढ़ेंगे अब, ये जो आप देख रहें, उपर में तस्वीर एक देख रहे हैं, इस तस्वीर में दिखाय जा रहा है कि देखो, ये चाइना का मैप है, है ना, और ये शारे विस्टरन पावर्स हैं, देखो, कैची लिएवे हाथ में हैं, और चाइना को काट रहे हैं, सब आपस हो बाट रहे हैं, है ना, विस्टरन जो पावर्स थी, जो इंपेरियल पावर्स थी, वो आत कि आम चाइनीज लोगों का जो बॉक्सर बोलते थे जो कुम्फु कराटे लोग करते थे ना उनको बॉक्सर कहा जाता था उन्होंने विद्रोह किया था 1899 और 1901 में ये घटना घटी देखो इनको लगता था जो कुम्फु मर्सलाट वालों लोग थे इनको लगता था कि ये कुछ अद्भुत इनको सकती है या इनको कुछ अलौकिक शकती है और इनको लग रहा था कि भाई देखो हमारी चिंग डाइनेस्टी तो अंगरेजों से लड़ नहीं सकती विदेशियों से लड़ नहीं सकती गोरों से लड़ नहीं सकती तो इन्होंने ही मोर्चा खोल दिया इनके खिलाफ क्रिश्चन मिशनरीज के खिलाफ और जितने भी अलग अलग संस्थाएं क्रिश्चन संस्थाएं थी और जितने भी पश्चमी देशों क जो राज दुतावास थे वहाँ पर इन्होंने हमला कर दिया 1899 और 1901 में और अंग्रेजों को मौका मिल गया उन्होंने इसे भी कुछला और पूरी तरह चाइना को अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश करी इस विद्रों को कुछला तो लगातार चाइना की चाइनीज लोगों की और डैनेस्टी की हार हो रही थी फर्स्ट ओपियम वार में जपान से हारे फिर बॉक्सर रिबेलियन हुआ उसे भी कुछल दिया गया तो यह बहुत ही बूरा दौर चाइना का चलि आगे बढ़ते हैं कि सेंचूरी और हुमिली versão हमेलेता तो अपमान सेंचूरी मतलब सदी अपमान की सदी यह जो प्रस्ट ओपी अमर्व से लेकर हो मतलब मान के चलो कि अटारा सो नहास विचारीश तक चला था कि यहाँ से लेकर और जब तक चाइना पूरी तरह आजाद नहीं हो गया या नई सरकार का गठन नहीं हो गया 1949 ये लगभग 110 वर्सों की अवधी को century of humiliation कहा जाता है इन 100 वर्सों के भीतर 1849 से लेकर 1949 तक चाइना को बहुत सारे हार बहुत सारे नर्सनहार, मैसेकर्स देखने पड़े, ग्रिह युद देखना पड़ा, बहुत सारी चीज़े भी, लाखो लाख लोग मारे गए तो इस सदी को century of humiliation कहा जाता है यह आप जो map देख रहे हैं, इस map में देखो एक Chinese खड़ा है, बहुत ही मसूर यह तस्वीर है बहुत ही प्रचलित तस्वीर है चाइना के बारे में यह एक Chinese खड़ा है, देखो चिला रहा है ब्रिटिस इंडिया उस वक्त भारत जो है अंग्रेजों के कबजों में था, तो यह ब्रिटिस इंडिया आप देख रहे हैं, यह ब्रिटिस बर्मा, मयानमार जो है उस वक्त अंग्रेजों के कबजे में था, यह निपाल है, यह देखो चाइनीज इंपायर है, अब देखो French के पास था, ये हिसा रसिया के पास तो मतलब तमाम हिस्से जो है. चाइना के बटे हुए थे, ये जो हिसा रसिया के पास था, ये मैंचूरिया इसको बोलते हैं. चलिए देखते हैं क्या क्या था Century of Humiliation में? चिंग डानिस्टी में पॉलीटिकल वील की कमई थी, उनका नेशनल ओथरेटी नहीं रह गया था, रास्ट पर उनका नियंतरन नहीं था, पॉपलर सपोर्ट की कमई थी, आम जन्मानस में राशत्ता के खिलाफ जो राशत्ता पर जो विश्वास है, वो विश्वास कमजोर हो सरेंडर इट्स पावर चाइनीज को लगता था कि डैनिस्टी ने अपनी पावर को सरेंडर कर दिया है और उनको मैंडेट आफ हेविन देवताओं का जो असिरवाद था देवताओं का जो मैंडेट था वो उनसे खतम हो गया अचिन गया है 1849 से जैसा मैं भी बता रहा था उनसे उन्चास तक इस अवधी को मानते हैं सेंचुरी ओफ हुमिलियेशन चलिए तो चाइना कमजोर पढ़ चुका है विदेशियों का कबजा हो गया है क्रिस्टन मिस्नरीज अपने चरम पर हैं लोगों को क्रिस्टनेटी में तबदील कर रह नहीं है कि कई सारे boxer rebellion जो है उने सो में उने सो एक और 1899 में boxer rebellion जो है वह सफल रहा कि उने सो एक का boxer rebellion यह 1899 का कि यह सफल रहा तो राजसत्ता कमजोर पढ़ चुकी है तो अब राजसत्ता के खिलाफ बगावत सुरू होता है और इसके दो प्रमुक्स चेहरे लुबर के आते हैं एक है डॉक्टर सन्यात सेन्ट एक क्रांतिकारी नेता थे हैना पढ़े लिके थे अमेरिका से पढ़कर आये थे तीन सिध्धान्त त्री प्रिंसिपल्स के नाम से इनका विचार प्रसिद्ध है त्री प्रिंसिपल्स इनका डॉक्टर सन्यात सेन्ट के तीन सिध्धान्त बहुत ही मसूर है और यह सवाल भी पूछा जाता है कि वट वर थे थ्री प्रिंसिपल्स ऑफ डॉक्टर सन्ट तो तीसरा कि लोग प्रोषपेरस होंगे, संपन होंगे, लोगों की रोजी-रोटी बहुत महत्पुर्ण है, लोगों की लैवल्यूड जो है, आजीवी का रोजी-रोटी बहुत महत्पुर्ण है, तो यह त्री प्रिंस्पल्स थे तो ये एक नेता थे जो चिंग डाइनेस्टी के खड़े होने वाले थे और दूसरे जो व्यक्ति थे वो थे युवान सिकाई युवान सिकाई एक बहुत ही महत्पूर्ण नाम है देखो ये दरसल आर्मी जेनरल थे चिंग डाइनेस्टी के टाइम में ही ये आर्मी जेनरल थे युवान सिकाई और ये नेता थे डॉक्टर सन्याथ सिन देखो जो राज परिवार जो था जो चाइना पर सास्थन कर रहा था राज परिवार में भी कई सारे अलग-अलग फैक्शन बन गए थे अलग-अलग गुट बन गए थे उन में से एक गुट के साथ युवान सिकाई थे लेकिन जब पूरे देश में महौल बदलने लगा लोकतंत्र की तरफ लोक बढ़ने लगे रिपब्लिक की मांग होने तो उस वक्त सत्ता इनकी मां चला रही थी अभियसी बात है यह नाम के साथ सकते इनके मां के हाथ में पावर था तो यह लास्ट इंपेरर थे तो युवन सिकाई आर्मी जनरल थे और इन होने ही युवन सिकाई नहीं पूयू के मां को समझाया कि भाई देखो अब देश का महल राशत्ता के पश्में नहीं है बहतर होगा कि आप अस्टेव डाउन कर जाए और देश को रिपब्लिक बनाने का समर्थन करे इस आंदोलन का समर्थन करे और देश में रिपब्लिक को कायम करे तो युवन सिकाई एक महत्पुन नाम बनके उभरे इस जिंगायर एबोल कि विकेंड चिंग डाइनेस्टी चिंग डाइनेस्टी कमजोर पड़ चुकी थी रॉयल परिवार के भीतर भी क्लैसे चल रहे थे अलग-अलग गुट बन गये थे इनहीं में से एक गुट के साथ थे कौन युवन सिकाई आर्मी जेनरल एक्स्प्लाइटेशन एंड हुमिलियेशन बाइ वेस्टर्ड इंपेरियल पावर्स पस्चमी जो सक्तियां थी फ्रांस इंग लैंड वेगरा वो लोगों का सोशन कर रही थी और हुमिलियेट भी कर रही थी अपमानित भी कर रही थी दो प्रमुक चहरे उभर कराते हैं प्रॉमिनेंट फेशेज रिवोलुशन में कौन-कौन डॉक्टर सन्यात सेन और दूसरे युवन सिकाई लास्ट एम्पेरर जो पुई था वो केवल 6 साल का था जिसे 1912 में हटा दिया जाता है ये 1911 की घटना आप देख रहे है इवेंच्वाली आखिरकार डैनेस्टिक रूल केम टो एन इंड आखिरकार जो राज सत्ता है वो जिंगाय रिवोलुशन के बाद 1911 में समाप्त हो जाती है यह दो चेहरे देख रहे हैं एक हैं डॉक्टर सन्यात सेन जो रिवोलुशनारी लीडर थे राष्ट्रवाद के पैरोकार थे यह लीडर थे और यह यून सिकाई जो आर्मी जिनरल थे तो यह दो महत्पुन चेहरे उभर के आने वाले हैं 1911 के करांती के बाद यह दुख मुख के चेहरे चाइना में उभरते हैं प्रॉमिनेंट फेसेज बनके आते हैं आगे बढ़ते हैं तो देखो निश्व 111 की जो घटना थी वो तो हो गई और उखाल फेका गया है अब किसको चिंग डाइनिस्टी को समाप्त कर दिया गया लेकिन भाई आब कोई तो सत्ता चाहिए कोई तो सासक चाहिए जो देश को चलाए तो प्रोविजनल गुवर्मेंट ततकालिक सरकार का गठन किया जाता है उन्हें 112 में एक जनवरी 1912 को डॉक्टर सन या थिन ने कहा कि चाइना अब रिपब्लिक हो गया इन्होंने एक जनवरी 1912 को चाइना को रिपब्लिक घोसित कर दिया कि चाइना जो है अब कोई इंपिरर वाला सासन नहीं होगा यहां रिपब्लिक चलेगी लेकिन UN सिकाई जो थे ये अपने रोटी सेखने के चक्कर में थे तो ये UN सिकाई और डॉक्टर संग में मतभेद हुआ है ना टकराओ की अस्तिती पैदा हो गई अगर आप चाइना के मैप को समझोगे तो एक महत्मुन बात को समझो ध्यान से देखो के मान लो कि ये चाइना है यहाँ पर है नैंजिंग और यहाँ पर है पेकिंग पेकिंग किसका मैंने सुरू में बताया था बीजिंग का ही पुराना नाम पेकिंग है और यहाँ पर है न नैंजिंग थी, डॉक्टर सन ने जब एक जनवरी को रिपब्लिक की घोसना की और नई सरकार का गठन किया गया तो वो उसका खिंद रखा गया नैंजिंग, लेकिन यूएन सिकाई जो आर्मी जेनरल थे, ये आर्मी को लेकर बैठे वे थे कहां पेकिंग में, अब नई नई सरकार बनाई है, डॉक्टर सन याथ सेन ने नैंजिंग में, और इनको भई, कोई भी नहीं सरकार है, और देश में अस्तिरता का महौल है, क्योश है, तो आपको सिनातों चाहिए, जिससे आप सासन चलाएंगे, ववस्ता करेंगे, लेकिन आर्मी किसके पास है, यूएन सिक सरकार में ही, अच्छे यह जो पहली सरकार की घोशना की गई एक जनुवरी को, उसमें डॉक्टर सन को फर्स्ट प्रसिडेंट भी चुन लिया गया, नै बने रिपब्लिक का, फर्स प्रोविजनल गवर्मेंट का फर्स्ट प्रसिडेंट कौन बने डॉक्टर सन, लेकिन मा कराइनिस्टी को सारा मेंनत भिकार हो जाएगा इन्होंने इस्तिफा दे दिया I.S और यूएल्स्टिकाई को सकेंड प्रसीडेंट चुल लिया गया जो आर्मी जैनरल थे इनको सकेंड प्रसीडेंट चुल लिया गया और श들이 फिर ज़ुकी आर्मी इनकी यही Connor के सब्सक्राइ गुवर्मेंट कहेंगे चुकि पेकिंग का अधोनिक नाम क्या है बीजिंग है यूवन सिकाई की जो आर्मी पेकिंग में थी इस सहर में उस आर्मी को कहते थे बेयांग आर्मी बेयांग आर्मी इसलिए कई वार जो यूवन सिकाई ने जो सरकार बनाई पेकिंग में उसको ब बैयांग गवर्मेंट यह नाम इनकी सेना के उपर पड़ा चली देखते हैं क्या क्या है एक जनवर उनिस्टो बारह ततकालिक सरकार गठित की गई डॉक्टर संच चुने गए पहले रस्ट पती बेस बना नैंकिंग नैंकिंग किदर है सौथ में अच्छा नैंकिंग को नैं जगड़ा सुरू हुआ तो एवाइड क्रेंफर कंफरेंटेशन जगड़ा से बचने के लिए एंड यूनिफाइड चाइना और चाइना को यूनिफाइड करने के लिए डॉक्टर सन अस्टेप डॉन मतलब पद से उतर गया राश्टपती का पत्याग दिया दस मार्च यून सिकाई चुजन सकेंड प्रसिडेंट यून सिकाई को सकेंड प्रसिडेंट चुन लिया गया और उन्हेंने गवर्मेंट का बेस कहां से नैंजिंग से शिफ्ट कर दिया कहां पेकिंग चुकि आर्मी पेकिंग में थी 23 अगस्त को डॉक्टर सन ने नई पार्टी केम्टी का गठन किया ये सारी गठना आप 1912 का देख रहे हैं जो भी आप गठना देख रहे हो आप 1912 का देख रहे हो ये सारी गठना 1912 के देख रहे है एक जन्वरी को सरकार का घुषना हुआ दस जनवरी को इनका डॉक्टर सन का इस्तिफा हुआ युवन सिकाय को दूसरा रास्पती चुना गया 23 अगस्त को को मिन तांग ये नाम मत भूलिएगा आम भसा में के एंटी का गठन किया गया 23 अगस्त 1912 को डॉक्टर सन के द्वारा राजनेतिक पार्टी का गठन हो गया ये पहली राजनेतिक पार्टी आई चलो तो आप इस तस्वीर को थोड़ा देख लो इसमें बाते ज्यादा समझ में आ जाएंगी देखिए मैं जो कह रहा था ये है आपका नैंजिंग डॉक्टर सन यहां सरकार बनाना चाहते थे और ये है आपका पेकिंग या बिजिंग यहां यूएन सिकाई बैठे वे थे जेनरल आर्मी और यहां डॉक्टर सन की सरकार जब दस मार्च को यूएन सिकाई को प्रसिडेंट चुना गया तो सरकार यहां से सिफ्ट कर दिया गया कहां पर बिजिंग में क्लियर आगे यह सहर का भी नाम आने वाला है गौंग जू मैं बारवार दिखा रहा हूं यहां हौंग कॉंग है और गौंग जू है यह नाम आगे बारवार यहां संगाई है तो इन सहरों का नाम ध्यान रखेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं तो 1912 की घटना अभी खतम नहीं हुए 1912 बहुत ही महत्पून साल है प्रोविजनल सरकार बन गई जनवरी में मार्च में यूएं सिकाई को रस्पति चुन लिया गया अगस्त 1912 में कोमिन तांग केम्टी का गठन हुआ दिसंबर 1912 में चुनाओ करवाए गये केम्टी सत्ता में आ गई और डॉक्टर सन को प्रीमियर या प्राइम मिनिस्टर चुन लिया गया अब बात को समझिएगा कि हमारे प्रेसिडेंट कौन बने हुए भाई तो हमारे प्रेसिडेंट है यूएं सिकाई सेकेंड प्रेसिडेंट और उसी साल जब चुनाओ होता है तो पी एम बन कर कौन आ जाते हैं डॉक्टर सन यात सिन और ये भी बहुत ही पॉपुलर वोट स के बीच और यूएं सिकाई चुनिवी सरकार को ज्यादा सकती देने के पचमे डॉक्टर सन को ज्यादा सकती पावर देने के पचमे नहीं थे प्रेसिडेंट इवान सिकाई जो है पी एम डॉक्टर सन को इगनोर करना शुरू कर देते हैं घटनाएं जो हैं बढ़ने लगत जिरोएन नाम था उनका आगे हम लोग देखेंगे सौंग जी रोएन की हत्या करा दी जाती है 1913 में कि इतनी इतनी पॉपिलर सरकार इतनी पॉपिलर पार्टी इतनी पॉपॉपलर नेता और उसपाटी के बहुत बड़े नेता सौंग जी अरोटी अध्यस थे के एंको उस वक्त उनकлом जबना उनकी हत्या क vert to your और इतना ही नहीं केंपको सरकार से बर्खास्ट कर दिया जाता है स जपान चुक्य उनको डर था कि प्रसिडेंट उनकी हत्या करा सकते हैं जैसे पाटी अध्यास की करवा दी तो यह जपान भाग जाते हैं उनिश्व तेरह में डॉक्टर सनियात सेन और अब फिर से केवल और केवल सत्ता किन के पास आ गई है उन सिकाई के पास पीम तो अब र राजसत्ता को हटाने के लिए किनों ने किया डॉक्टर सन और युवन सिकाई ने मिलकर एक राजसत्ता को खाड़ फेका उनिश्व पंदरा में उसी युवन सिकाई ने खुद को इंपेरर घोसित कर दिया और डॉक्टर सन को तो भाग जाना पड़ा था तो गटना को की घटनाब देख रहे हैं कि फिरिंग देथ मौत के भैसे डॉक्टर सन फ्लेड इंट इंट इक्साइल निर्वासन में चले गए इन जापान इन नैंटीन थर्टीन को खतम कर दिया गया नॉंबर 1913 देखो पिछले ही साल अगस्त 1912 में तो सरकार बनाया पाटी बनी थी फागना पड़ा तो पार्टी को डिजॉल्व कर दिया गया पार्टी को निरस्त कर दिया गया समाप्थ कर दिया गया केंटी खतम हो गई 1915 यूएन सिकाई प्रोक्लेम्ड हिमसेल्फ इंपेरर और जो आर्मी जेनरल जो प्रेसिडेंट बने थे सेकेंड प्रेसिडेंट उन्होंने खुद को इंपेरर घोसित कर दिया लेकिन अगली घटना मात्मुन है 1916 में यूएन सिकाई की मौत हो जाती है अब यहां पर चाइना में एक नया दौर सुरू होने वाला है बात को समझना डॉक्टर सं तो रहे नहीं डॉक्टर सं तो भाग गये जापान यूएन सिकाई के डर से और यूएन सिकाई जिसने खुद को इंपेरर घोसित कर दिया वो मर चुके हैं तो अब देश में अब चाइना में ना तो राज सत्ता है इंपेरियल डैनेस्टिक नहीं है वो तो निश्वेगारे में समाप्त कर दिया था आपने डॉक्टर सं भी नहीं है पॉलिटिकल पार्टी भी नहीं है और यूएन सिकाई जो नए इंपेरर बने थे वो भी नहीं है तो आप चाइना में सासन करने वाला कोई नहीं रहा पूरे देश में क्योस का महौल हो गया हलांकी बात को समझना 1916 में जब यूएन सिकाई की मौत होती है तो उनक उनकी फेकिंग में यह गов़र्मेंट तो भी भी है पूर्मेंट तो बचीव भी है यूएन सिकाई के जो सक्सेसर्स हुए उनके बाद के लोग आ है उन्होंने कोशिस किया कि ये सरकार चलती रहे पेकिंग वाली सरकार चलती रहे लेकिन इनके अंदर इतनी छमता नहीं थी कि यह पूरे देश को अपने कंट्रोल में रख पाते जगा जगा अंदोलन विद्रो होना शुरू हो गया चुकि जो पॉपलर नेता थे वह वह चेहरा तो रहा नहीं चलिए आगे बढ़ते हैं तो यून सिकाई की मौत के बाद 1916 से 1928 ये लगभग 12 वर्सों की अवधी को वारलोड एरा कहते हैं 1916 से 1928 इसी साल जो है देथवी किस की यून सिकाई की अब बात को समझना 1916 में यून सिकाई की मृत्ति होती है डॉक्टर सन को तो अब खत्रा रहा नहीं जिसे खत्रा था वो तो मर चुका तो यह जो है 1917 में वापस चाइना लोट आते हैं डॉक्टर सनियात सेन है न अब देखो यहां पर अभी विद भले वह नहीं है यून सिकाई खतम हो गया लेकिन उनकी सरकार अभी भी यहां पर बैटी वी पेकिंग में बिजिंग में यहां उनकी government बयांग government भी कहते हैं इसको आप लाल-लाल इलाके देख रहे हैं ना इन्ही को कहा जाता है warlords, warlords वो लोग थे जो राज सत्ता के टाइम शक्तिसाली लोग थे या सेना के लोग थे वो, इनको मौका मिल गया, देश की सरकार कमजूर हो, तो इन्होंने अपने अपने इलाके बना लिया, अपने अपने प्र सरकारती, नपने सरकारती, देखते हैं क्या होता है, यूआंत देथ असर्ट चाइना इन्टु एन एरा ओफ क्योश, यूआन के देथ ने चाइना को एक क्योश वाले एरिया के एरा में धकेल दिया, struggle for power among warlords, और आपस में ही warlords के बीच पावर का संगर्ष, सत्ता का संगर् और या, कई लोगों ने many sovereign areas, कई sovereign areas, शोतंतर इलाके घोशित कर लिए गया, यहाँ बयां गवर्मेंट का नहीं चलेगा, पेकिंग की सरकार जो है नहीं चलेगी हैं, दोड बयांग गवर्मेंट इन पेकिंग मैंनेस टू सर्वाइव जो बयांग गवर्मेंट थी नौर्थ में पेकिंग में आधुनिक बिजिंग में वो सर्वाइव तो कर गई लेकिन इसका कंट्रोल जो है चाइना पे नहीं रहा तो देखो चाइना खंडखंड हो चुका है वारलोट्स ने अपने अपने इलाके बना लिये हैं सरकार बैठी तो है लेकिन कमजोर है और इसी बीच डॉक्टर सन्यात से जपान से आ चुके हैं 1916 में युवन सिकाई की मौत होने के बाद 1917 में वो लॉट आये 1917 में जब वो लॉट कर आते हैं तो एक दो साल संगर्ष करते हैं 1919 में पार्टी जो केम्टी थी जिसको डिजॉल्व कर दिया गया था केम्टी को खतम कर दिया गया था 1913 में जब भागे थे न वो जपान भागे थे डॉक्टर शंथ तो केम्टी को समात किया गया था उससे उनेशो नईस में दुवारा से रिसरेक्ट का मतलब होता है पुना जिंदा करना किसी चीज को वापस जान देना जान फूखना 1929 में party केम्टी को resurrect किया गया दुवारा से गठित किया गया 1921 में यह जो चाइना है न मालोई चाइना है यहाँ पर नॉर्थ वाली गौर्मेंट टिवान सिकाई की बचीवी सरकार बैठी वी है इस सौथ में यहाँ पर एक गौंग्जु सहर है संगाई यहाँ होंकों के पास गौंग जू 1921 में केम्टी ने डॉक्टर सन्यात से ने इस वाले इलाके पर डॉक्टर सन्येक सरकार बना लिया केम्टी ने तो अब चाइना में दो सरकारे हो जाती है एक तो वो जो असली सरकार है फेकिंग वाली यूएन सिकाई की जो सक्सेसर्स हैं और दुनिया के देश इसी सरकार को मानेता दे रहे हैं चुकि आधिकारिक सरकार तो यही है दुनिया भर के जो देश हैं यह इसी को मानेता दे र तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने मदद लिया डॉक्टर सन्ने मदद लिया रसिया से और रसिया ने रूस ने इस सरकार को अपनी मानेता दी कि हाँ ये जो है वैदे सरकार है और हम इस सरकार को मानते हैं गौंग्जु वाली सरकार को के एमटी की सरकार को और इतना ही नही देखो डॉक्टर सनियात सेन जब पहले वार प्रोविजनल गुवर्मेंट के रास्पती बने थे तो इनको दो महिने में ही पद छोड़ना पड़ा था 1912 के मार्च में क्यों UN सिकाय के दवाब में क्यूंकि इनकी पास सेना नहीं थी डॉक्टर सन के पास सेना नहीं थी तो डॉक्टर सन की सरकार को ना केवल रसिया ने माननेता दी बलकि इनकी मदद भी की आर्मी बनाने में रसिया ने डॉक्टर सन के सरकार को मानेता दी और केम्टी को अप नई आर्मी गठित करने में मदद भी करी तो अब चाइना में दो सरकारे हैं एक पेकिंग की सरकार है और एक सौथ में गौांगजू की सरकार है देखते हैं क्या होता है कि उनेशो सत्रह डॉक्टर सन रिटर्ण दस अक्टूवर को केम्ट उनेशो नेश में केम्टी रिफॉर्म्ड को दुबारा गठित किया गया कौमिन तांग को उनेशो एकीस डॉक्टर सन इस्टैबलिस्ट गवर्मेंट इन गौंग जू गौंग जू में इन्होंने सरकार का गठन किया पॉल डेभल के किनारे जो कि साउथ में है होंग कॉंग कों के पास मैंने बताया कि ट्राइड टू रेज आर्मी बिद्ध हिल्प ऑफ रसिया रसिया की मदद से डॉक्टर सनियात सेन ने सेना त्यार करने की कोशिज करी अच्छा देखो रसिया जो है वह वह वाम पंती देश है नव कॉमिनिस्ट वाम विचारू वाला लिफ्ट विचारू वाला देश है तो होता क्या है कि केमटी ने 1921 में सरकार तो बना ली गौंग्जू में कैंटन गौंग्जू को कैंटन नाम से भी जानते मैप देखोगे तो चाइना के सौथ में आपको दिखे गई है उसी 1921 में एक नई पार्टी का गठन होता है सीपी सी कम्मिनिस्ट पार्टी ऑफ चा पाइना में तो रसिया ने कहा चुकि रसिया का तो केमटी के साथ गठवंदन था ही रसिया तो उनको सपोर्ट करी रहा था तो रसिया ने बोला कि भाई तुम लोग दोनों मिलकर काम करो तो नई नई बनी पार्टी सीपी सी को केमटी के साथ गठवंदन करने का मौका मिला First United Front के नाम से इसको जानते है ये Nationalist Party है KMT, रास्टवादी पार्टी है Dr. Sun की पार्टी है और CPC Communist लोग है वाम पंती लोग है वाम विचारधारा के लोग है अलग-अलग थोड़े विचार होने के बावजूद दोनों मिलकर गटवंदन बनाते है और ये गटवंदन चार साल चलने वाला है ये बहुत ही महत्मून गटवंदन है देखते हैं क्या होता है तो Communist Party founded in July 1921 में इसका गठन किया गया Members of CPC would join the KMT CPC के जो Members थे Communist Party of China के जो Member थे वो कौम इंतांग को जॉइन कर रहे थे गटवंदन में भी थे और सरकार को भी जॉइन कर रहे थे जो South में जो सरकार बनी KMT की गौंग्जो में उस सरकार में भी ये लोग सामिल हो गए गटवंदन के लोग तो First United Front ये ध्यान रखने वाली बात है अधरा इस तस्वीर को देखे कि इस तस्वीर में सारा मामला किलियर हो जाने वाला है देखो ये जो आप देख रहे हैं यहां यहां पर है वो यूवान सिकाई की बचीवी सरकार नौर्थ में ये सारे वारलोड के इलाके है अलग अलग अना जिन पर इस सरकार का कबजा नहीं है ये अपना अपना छेतरी इन लोगों ने बना लिया वारलोड्स ने और जपान से लोटने के बाद डॉक्टर सनियात से ने ये साउथ में यहां गौंगजू में सरकार बना ली तो आपको अब चाइना में दो सरकारे नजर आ रही है एक सरकार यहां सौथ में दिख रही है और एक सरकार यहां नौर्थ में दिख रही है दुनिया की देश इसको मानेता देते है नौर्थ वाली सरकार को रसिया इसको मानेता देता है सौथ वाली सरकार को केम्टी की सरकार को और इसमें ना केवल केम्टी है कौमिन तांग तो हैं इसमें CPC भी सामिल है चली देखिए अब एक महत्पुन घटना होती है जिसका जिकर जरूरी है चार मई उनिश्व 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 को 4 मई उनिश्व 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 की घटना है 4 मई bunun 1919 बहुत इंपौर्टने घटना है जय्व जो नौर्थ में पेकिंग गुष्वर्मेंड थी उसमें कोई मजबूत लीडर नहीं था पेकिंग सरकार में ब्यां ग्यूर्मेंड में कोईमें पुर्पुन नेता नहीं था फर्स्ट वर्ल्ड वार जब समाप्त होता है, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार में जो महत्पुन बात हुई कि चाइना, इंग्लैंड, जापान सब एक तरफ से लड़ रहे थे, है ना फ्रांस ये एक तरफ थे जब जर्मनी को हराया गया फर्स वल्ड वार में जर्मनी को प्रास्त किया गया तो चाइना का एक एरिया है सैंडॉंग, चाइना के इस्ट में है सैंडॉंग उस जगह का नाम है हालांकि कुछ ज़्यादा ही डिटेल हो जा रहा है फिर भी यह जर्मनी के पास था यह चाइना के लाका जर्मनी के पास था तो जब जर्मनी की हारवी तो चाइना ने मांग किया चाइना की सरकार जो थी पेकिंग गवर्मेंट इसने मांग किया कि भाई ये संडॉंग वाला जमीन हमें वापस कर दो लेकिन फ्रांस और इंग्लेंड ने ये जमीन जो चाइना की थी जर्मनी से लेकर चाइना को ना दिया बलकि ये जमीन जपाइन को दे दिया और ऐसे ही जपान की खिलाफ लोगों में बहुत गुस्सा था जपान से एक युद भी हो चुका था आपका फर्स सिनुट साल पहले तो जपान से तो ऐसे ही नाराजगी रहती है चाइना के लोगों की और जब ये बात खबर फैली लोगों में कि भाई जर्मनी से ली गई जमीन जो चाइना की जमीन है वो जपान को दी जा रही है तो और ज्यादा नाराजगी हुई और ये लाचार बेचार कमजो पूर सरकार जो है फ्रांस और इंग्लेंड के सामने आवाज नहीं उठा सकी बिरोध नहीं कर सकी इस फैसले का कि जापान को क्यों दिया जा रहा है ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स बोलते हैं इसको ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स इसी के खिलाफ यहां पेकिंग याज बेजिंग आज का उपर चात्रों ने प्रदर्शन किया इस इस घटना के खिलाफ सेंडॉंग वाली जमीन जापान को दी जा रही थी इसके खिलाफ देखते हैं क्या माम लाई है कि एन एंटी-इंपेरियलिस्ट कुल्च्रेल एंड पॉलिटिकल मॉव्मेंट हुआ चार मई को यह दिखी नीचे तस्वीर दिखा रही दिखा रही है चात्रों का बीजिंग में प्रदर्शन करते हुए किसके खिलाफ ट्रेटी ऑफ वर्सेल्स के खिलाफ क्या था ट्रेटी ऑफ वर्सेल्स अच्छा यह घटना वाइलेंट हो गई बहुत सारे लोग मारे गया विक रिस्पॉंस ऑफ बेयांग गोवर्मेंट टू फॉरेंड पावर बेयांग सरकार जो चाइना की जो सरकार थी नौर्थ में जिसको दुनिया मानती थी यह बहुत ही कमजोर थी और इसका कोई रिस्पॉंस मजबूती से अपने पच्छ को नहीं रख पाई सेंडॉंग प्रॉब्लम लेंड टू जपान ट्रिटी ओवर्साइल्स में यही एक बात थी कि यह जमीन थी सेंडॉंग वाली सेंडॉंग की जमीन जो थी जो वास्तों में मिलना चाही था चाइना को यह दिया जा रहा था किसको जपान को तो इस घटना ने वापस से पूर दॉक्टर सनियात सेन की सरकार, ये सरकार कमजोर है, बीच में सारे वारलोट्स हैं, वारलोट्स ने अपना अपना छेतर बनाये हुआ है, तो इस सरकार के खिलाफ, जो असली सरकार मानी जा रही है, उस सरकार के खिलाफ, लोगों में गुस्सा बढ़ना सुरू हो जाता है, च उसको खतम कर देंगे, पूरे चाइना को हम वापस एक बना देंगे, पूरे चाइना में हमारा ही अधिकार हो जाएगा, हमारा ही राज हो जाएगा, इस उदेश से Northern Expedition, Northern मतलब उत्तर की और उत्तर की और यात्रा जो है शुरू की जाती है, लेकिन बात को समझना अब यहां पर होता क्या है, कि डॉक्टर सन गुजर जाते हैं, आपके 1925 में डॉक्टर सन की मृत्ति हो जाती है, क्यम्टी के नेता, डॉक्टर सन यात्सेन, क्यम्टी के संस्थापक की मृत्ति हो जाती है 1925 में तो अब जो है केम्टी का जो पावर है नए नेता उभर के आते हैं चियांग काई सिक कि के नए नेता अच्छा केम्टी के साथ गटवंधन में कौन है सीपीसी है कि देखो केम्टी और सीपीसी का गटवंधन तब तक ठीक चलता रहा जब तक सन्यात से केम्टी के नेता थे लेकिन जैसे ही चैंकाई सेक नेता बनते हैं केम्टी के सीपीसी और केम्टी में धरार पढ़ना शुरू हो जाता है क्योंकि चैंकाई सेक जो थे ये बिलकुल भी नहीं पसंद करते थे कम्मिनिजम को वंपंथियों से इनको सकत इलरजी थी तो जब नौर्दन एक्सपेडिशन सुरू होता है यहां से गौंग्जू से ये पेकिंग की यात्रा सुरू होती है कि हम पेकिंग को अपने कबजे मिलेंगे और वारलोट्स को हराएंगे इन सभी इलाकों को अपने तो चाइकंग सेक जो थे जो अब केम्टी के नेता बन चुके थे ये ना केवल इस सरकार से लड़ रहे थे बलकि वामपंथियों से भी इनकी लड़ाई हो रही थी नौर्थ की और बढ़ते हुए ये इनको भी खतम करना था सरकार को और वामपंथियों को भी इनफेक्ट एक वहोद घठना जटी है संधै में संधाई मैंसेकर के नाम से जहां हजारो वामपंतियों को अपने ही पाटी के जो एलाइंस वाले लोग हैं गडवंदन के लोग हैं उनकी हत्या करा देती हैं केमटी की सरकार जो है वह दोहां कि दिख सेस्ट की सřबकर जो है ड섯 जहाँ dau आई होप आपको आनन्दा रहा हो डॉक्टर शन की मृत्ति होती उनिसो पचीस में च्यांकाई सेख रोज टू प्रोमिनेंस इन केम्टी च्यांकाई सेख का जो है दबदबा बढ़ जाता है वो प्रोमिनेंट चेहरा बन जाते हैं देखो यून सिकाई तो बहुत पहले मर और डॉक्टर शन याथ सें तो रहे नहीं तो च्यांकाई सेख केम्टी के नेता हैं और यह बहुत ही फेमस हो गये हैं कॉम्मिनिस्ट लोग जो थे वो असंकित थे किसको लेकर नए नेत्रित को लेकर बहुत ही असंकित थे अप्रिहेंसिव थे 9 जुलाई 1926 को केम्टी की जो सरकार थी जो सौथ में थी इन्होंने नॉर्दन एक्सपेडिशन शुरू कर दिया वार्लोट्स के खिलाफ जो वार्लोट्स जो नॉर्थ में थे दिसमबर 1926 को जो केम्टी और सिपी सी की जो एलाइंस थी अभी जाके एलाइंस टूटा नहीं है इस एलाइंस ने एक सरकार बनाया प्रोविंचियल गवर्मेंट बनाया कहां वुहान में तो इन लोग यहां से यातरा शुरू कर रहे हैं गौंग्जू से उसके बाद यहा कहां नैंजिंग की तरफ नैंजिंग में अपनी सरकार बना लेते हैं और फिर फाइनली लोग बयांग गवर्मेंट या पेकिंग गवर्मेंट को भी लोग हरा देते हैं आगे हम लोग देखते हैं one by one 1927 Communist Austin from the Wuhan government देखो 1926 में दोनों ने मिलकर KMT और CPC के गटवंदन ने मिलकर Wuhan में सरकार बनाई और 1927 में Communist को Wuhan government से चाहिंकाई सेक ने बरखास कर दिया उनको हटा दिया निकाल दिया और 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 मतलब निकालना यह देखो आप Northern Expedition का आप एक मैप देख रहे हैं बहुत ही खुबसूरत मैप है और इसमें सारी बात आप समझ जाओगे मैं कुछ डिमार्केट करके आपको दिखा रहा हूँ देखो यह है कौंग्जू केंटन के नाम से भी जानते हैं और यह है पेकिंग की सरकार नौर्थ में जगड़ा इन दोनों के बीच है यह अलग-अलग वार्लोड के इलाके हैं देखिए नौर्थ की और इन्होंने यात्रा सुरू किया है यहां से यहां गया इसके बाद उन्होंने वुहान में सरकार बना लिया उन्हों 26 में यह वुहान है है ना इधर भी देखो यह मार्च कर रहे हैं सारे वार्लोड को हराते जा रहे हैं तो वारलोट्स ने अपने इंडिपेंडेंडेंट एरियाज घोशित कि वे थे उन्हें वो हराते जा रहे हैं इसके बाद फाइनली यहां पहुचते हैं देखो नैंजिंग यहाद है कौन सी जगह है जहां उन्हें 111 से पहले राजपरिवार का राजधानी हुआ करता था और बनाया था तो उन्होंने यहीं पर बनाया था तो चैंकाई से का नॉर्दन एक्सपेडिशन बहुत ही सफल रहा सारे वार्लोट्स को वह राते गया और फाइनली वह कहां पहुच गई है यह देखो बता रहा है यह फाइनली उन्होंने पेकिंग की सरकार को भी खतम कर दिय गया और यह करते हुए वह उनको टाइम लग गया उन्हें इस सो अठाइस में फाइनली जो है यहां की सरकार खतम हो गई तो यहीं अब एक सरकार बच गई गौंग्जू वाली सरकार अब इस सरकार ने अपना बेस वापस यहां बना लिया नैंजिंग में तो अब तक जो क केमटी की सरकार थी उसको दुनिया मानेता नहीं देती थी कहती थी कि असली सरकार तो यह वाली है लेकिन केमटी की सरकार को अब दुनिया मानेता देने लगी और पूरी दुनिया ने इसको रिकोगनाइज कर लिया कि यहीं चाइना की असली सरकार है तो चाइना का जो नौ संहाय मशिक्ट कर अब होता किया है कि दैखो कि यह जो आप देख रहा है जब यह नौर्डन एक्स पेडिशन चल रहा था यहां से जब नौर्डन एक्स पेडिशन सुरू हूआ तो संहाई पहुचने पर संघाई पहुचने पर जो चैंकाई सेक के लोग थे चैंकाई केमटी के जो लोग थे उन्होंने कम्मिनिस्टों के बड़ी मात्रा में यहां पर हत्याएं किये गई लगबग 300-3000 का संख्या बताया जाता है लग लग इसी घटना को संघाई मैसेकर के नाम से जानते हैं यह 1927 में हुआ था वो यहां कब पहुचे 1928 में यहां से यात्रा कब शुरू करी थी 1926 में तो 1927 में केमटी के लोगों ने CPC के लोगों को बड़ी मात्रा में मारा कौमिंग तांग के लोगों ने कौमिंश्टों को मारा और यहीपर इनके का समाप्ती हो जाता है दोनों पार्टि का एलाइस जो है वह खतम हो जाता है तूट जाता है CPC अलग रास्ते के यहांग डाश्ते के नेता कौन हमारे अब जिनमें मुखिता कॉम्मिनिस्ट थे, एलाइंस समाप्त हो जाता है, च्यांकाई सेक, केम्टी के जुनेता थे, इस्टैबलिस्ट गुवर्मेंट इन नांजिंग, ओन 18 अप्रील 1927, 18 अप्रील 1927 को उन्होंने वुहान के बाद नैंजिंग में भी अपना कब्जा कर लिया, चार जून 1928 को बयांग गवर्मेंट पेकिंग वाली जो सरकार थी, नौर्थ वाली उसको उभर थ्रो कर दिया गया, हटा दिया गया, 29 दिसंबर 1928 को चाइना का री यूनिफिकेशन हो गया, देखो वारलॉड एरा कब से कब तक था, वारलॉड एरा था आपका 1916 से, वारलॉड एरा था हमारा 1916 से 1928 तक, इसको वारलॉड एरा क्यों बोल रहे थे, क्योंकि चाइना किसी एक के कंट्रोल में नहीं इथा लग लग वारलॉड थे, उनिश्यो सोला में ही यूवन सिकाई मरे थे, और उनकी जो सरकार थी, पेकिंग वाली वह बहुती कमजोर पढ़ गई थी, 1928 में जब केमटी ने इनको हराया पेकिंग वाली सरकार को, तो ये वारलॉड एरा समाब्त होता है, और पूरी की पूरी चाइना जो है, एक पार्टी के नियंत्रन में आ जाती है, चाइना का रियूनिफिकेशन हो जाता है 1928 को, 29 दिसंबर 1928, नियू गवर्मेंट रिकोगनाइजड बाइ अधर कंट्री देखो जब इनकी सरकार सौथ में कैंटन में बनी थी, तो केवल रसिया इनकी मदद कर रहा था, आर्मी बनाने में और वगरे वगरे दुनिया के देश तो इनको सरकार नहीं मानते थे, राइवल गवर्मेंट थे, इनको तो असली सरकार नहीं मानते थे, लेकिन अब दुनिया के दुसरे देशों ने भी नैंजिंग में नए बनी सरकार को, केमटी की सरकार को मानेता दे दे, अब भाई साब देखो, चाइका इस एक तो सफर हो गया, नौर्दन एक्सपेडिशन उनका सफल हो गया, चाइना में एक सरकार आ गई, लेकिन जगड़ा वही पुराना का पुराना, पहले वो बेयांग गवर्मेंट से लड़ रही थी केमटी, अब जो है चुकी इनका क्यों हुआ यह सिविल वार, इसमें सबसे महत्पुन बात घटना जो है वो है 1927 की वो, अभी जो आपने देखा था संघाय मैसेकर, संघाय मैसेकर में 1927 में क्या हुआ कि बड़ी संख्या में वामपंथियों को मारा गया, इसके बाद जो है नेशनलिस्ट, मतलब अब उन्हीं के बीच ग्रिह यूद शुरू होता है, यह ग्रिह यूद लंबा चलता है 1927 से लेकर 1936 तक, इस ग्रिह यूद में कुछ महत्पुन जो बाते होने वाली है, कि यह देखो माली जी यह चाइना है, यहां पर आपका पेकिंग है बिजिंग, यहां नैंजिंग है यहां गौंगजू है, अब जो केमटी की सरकार है वो यहां नैंजिंग में है, नेता कौन है, चैंकाई सेख, अब वाम पंतियों ने क्या किया, CPC वाले लोगों ने क्या किया, कि उन्होंने अपने अपने फ्री एरिया, सौवरेन एरियाज बनाना शुरू कर दिया, जो का वाम पंतियों को पकड़ पकड़ के मारना शुरू किया, इतनी भारी मात्रा में इनके खिलाफ संघर सुरू हुआ, इनको जान बचाकर पूरे साउथ साइना से इनको खाली करके भागना पड़ा नौर्थ की ओर, यह सारे लोग नौर्थ की ओर भागे, और फाइनली एक ज यह नान नाम की एक जगह है, वहाँ पर उन्होंने अपना अड़ा बनाया, और नेंजिंग में तो क्यम्टी की सरकार है, तो देखते हैं, सिविल वार में क्या-क्या होता है, चैंकाइश सेख वाजोस्टाईल टू कम्यनिस आडियोलोजी वह वंपन्थी विचारॉक की प्रतिव वोस्टाईल थे, केम्टी के नेता जो थे, इनको disease of the hurt कहते थे वंपंथी को communist को जो चैंकाई सेख थे केम्टी लिडर वो disease of the hurt कहा करते थे और जैपनीज लोगों को कहते थे disease of the skin जपानियों से भी नफरत करते थे एंटी कॉमिनिस ड्राइब बिकेम मोर एंड मोर जेनरल जब इनकी फाइनली सरकार बन चुकी चायना यूरी यूनिफाई हो गया दुबारा एक हो गया उन्हें 28 में तो अब इनको रोकने वाला तो कोई था नहीं है ना नॉर्थ की सरकार समाप्त हो चुकी थी पेकिंग वाल कि अन्टी कॉमिनिस्ट ड्राइब देरे बहुती जिन्रल होते चले गया इंचरा को आनीको मिनिस्ट अम्र्ट फोर्सेज क्रिएटेड़ ढनुम्लों ऑफ सॉव्यorte एरियाज अब देखो यही मैं भी का रहा था ना कि कॉमिनिस्ट कॉमिनिस्ट्रों ने भी अपनी सरकार बना लीहां तो न्याजिंग में सरकार है Communist ओने भी अपनी सेना बना लिए two communist को की जो सेना थी इसको रेड आर्मी कहते थी रेड आर्मी है या पीपल्ज्लिब नाम प्यлом कूँए पी पिपल्स लिब्रेशन आर्मी और जो यहां केमटी की जो सेना थी जो चैंकाई सेक की सेना थी इसका नाम था NRA National Revolutionary Army तो आब क्या हो रहा है कि जो NRA के लोग है National Revolutionary Army के जो लोग है यह इनका पीछा कर रहे हैं PLA का या Red Army का ये खी नाम है Red Army बोलो या PLA बोलो इनका यह revolutionary army इनको खदेर रही है और यह भाग रहे है North की और केम्टी लॉंच्ट फर्दर कंपेइन विच सक्षिडेड सीपीसी है टू गिवप दियर बेसे सीपीसी को अपने बेसे छोड़ने पड़े और इनका लॉंग मार्च शुरू होता है क्या है लॉंग मार्च देखते हैं चुकि इनको दच्छिन से भागना पड़ा रेड आर्म थी या पीपल लिबरेशन आर्मी थी उसको पीछे हटना पड़ा अंडर दे प्रेशर आफ एनरे एनरे केम्टी की जो सेना थी उन्हों ने एक साल में 94 किलोमीटर का यात्रा किया देखो थोड़ा सा मुझे यहाँ पर वापस तस्वीर से समझाना होगा यह जो कॉम्मिनिस्ट एरियाज थे यहां से जब इनकी सेना नौर्थ की और भागी यनान की तरफ तो बड़ी मुश्किल से यह बसते बचाते चुकि इनको पीछे से यह एनरे वाले लोग जो हैं पीछा कर रहें इनको मार रहें भाग रहें यह लगबख सत्तर हजार मीटर पैदा लियातरा करने के बाद मात्र उनहत्तर सो लोग मात्र दस परसेंट लोग वहां जिन्दा पहुच सके बाकी सारे लोग रास्ते में समाप्त हो गये तो यह सीपी सी के लिए बहुत बड़ा जटका था बहुत मनोबल को तोड़ने वाली यह घटना थी लेकिन इ एक बहुत बड़े घटना के रूप में देखती है भुनाती है और चाइना में इस घटना का बहुत बड़ा नाम है आजादी की घटना या तरह तरह के नामों से इसको आप सुन सकते हैं बहुत महिमां अमंडन किया जाता है इसका गुनगान किया जाता है चीजे इतनी अस संतियों की जो सरकार है इस एरिया में 40,000 लोगों को मार दिया गया जो केंटी का समर्थन करते थे उनको मार दिया गया तो सभाविक सी बात है कि केंटी की से ना आएगी यहां आपके पीछे और आपको मारेगी तो आपको भागना पड़ेगा तो ऐसा नहीं है यह सुनकर आली सजार से उपर लोगों को मरवाया था जो केंटी का समर्थन करते थे तो इसके बाद माओ को पार्टी में डिमोट कर दिया गया था और इनके जो सिनियर थे जो इन लाई जो इन लाई आ गये बोला भाई तुम तो गलत काम कर लियो और जो इन लाई ने इनको डिमोट क और भागते हैं ये लोग इस दोर में माओं ने अपने नित्रित चमता का परीचे दिया बड़ी कुसलता से लोगों को बचते बचाते लेकर नौर्थ की तरफ यनान की तरफ गए और ये जो लॉंग मार्श के घटना के पहले माओं का जो कथा प्रतिस्था थी वो कम थी और इस घटना के बाद ये नेशनल हीरो बनके उभरते हैं CPC के कारिकरताओं के बीच, कैडर के बीच माओं एक हीरो की तरह और एक और क्या हुआ वनली उनहें सब्सक्राइब जीवित मात्र उनहें सब्सक्राइब उन्होंने अपनी शक्ति का परिचे दिया रोज टू प्रोमिनेंस इंदस सीपीसी सीपीसी में इनका जो है बोल वाला हो गया वर्चस बढ़ गया अब क्या है भाई लॉंग मार्च के बाद म सब्सक्राइब बन गया है और जो इन लाए इनके असिस्टेंट जो कि पहले सिनियर थे सिपीसी फाइनली मेट दियर बेसिन यनान नौर्थ में एक जगह है सांक्सी प्रोविंस में दिसंबर 1936 में इनोने सिपीसी ने अपना वहां बेस बना लिया ग्री यूद चल रहा है रेड एरियाज जो आप देख रहा हो यही सिपीसी के बेसेज है यह सारे सिपीसी के बेस हैं देखो कैसे इनको मारमार के यहां से भगाया गया अब यहां से जो बचे कुछे लोग है यह देखो यहां से बचे कुछे जो लोग है यह नौर्थ की ओर सफर करते हैं यह पूर जहां पर इन्होंने अपना बेस कायम किया और केम्टी की सरकार का अड़ा कहा है भाई को मिन्तांग की सरकार यहां पर बैठी हुई है नैंजिंग में कि आई होप यह संघाई आप देख रहें यहां पर मैप देखो मैप को समझोगे तो ज्यादा आनन्द आएगा हिस्ट्री को पढ़ने में चुकि उससे आपको एक रियलिस्टिक धी फिलिंग मिलती है कि क्या घटनाएं कैसे हो रही होंगा घम जर अअ तो जो चल रहा था घ्रियूद शुरू हो गया था कबसे भाई उने 47 देख और यहन ए चे पार यहां ईपन ऑ पर चुकर हें और यहां पर हैん अब इस बीच क्या होता है कि ये ग्रियूद अब रुकने वाला है दोनों लोगों के बीच में वापस समझोता होने वाला है पहले भी ये एलाइंस के पार्टनर थे याद रखना है पहली वार ये 1922 से 1927 तक तो इनका गटबंदन था ही जब यहां गौंग्जू में इनकी सर 1927 में तब तो ग्रियूद शुरू हुआ 1936 तक चला अब क्या होता है कि जपाइन जो है हमला कर देता है जपान हमला कर देता है मैंचूरिया पर है ना बात को समझेगा देखो यह जो मैंचूरिया है ना चाइना का नॉर्थ इस्ट यह 1931 से ही जपान के कबजे में था मैंचू को भी इसको काते है और जपान ने नैंजिंग पर भी हमला किया यहां यहां माली जे जपाइन já पर हमला कर रहा है पूरे चाइना पर हमला कर चाइना पर वो किया 1937 में और यही से वर्ल्ड वार टू की सुरुवात मानी जाती है इस यह में 1937 ने जपान ने अटेक कर दिया चाइना पर चाइना की सरकार कौन भाई केमटी की नैंजिंग में यह दो मिनिट मैं इसमें समय लूँगा और आप समझ लना घटना को क्या होत आते हैं और मिल के जपान का सामना करते हैं तो 1927 से 1936 तक दोनों में ग्रियू तो चला लेकि 1937 में जब जपान ने हमला किया तो के एमटी और सीपीसी का दुवारा से गटबंदन हो गया लीजिए बाहर से हमला होता है तो घर के लोग इकठे हो जाते हैं बस वही बात कि जपान ने जो हमला किया उने 1937 में चाइना पर उसमें बहुत बड़ी-बड़ी घटना है हुई नैंजिंग मैसे कर रेप आफ नैंजिंग कहा जाता है कुछ लोग तो दो लाग तीन लाग लोग की संख्या बताते हैं नैंजिंग राजधानी थी केमटी की केमटी की सरक इसे पर चलते हैं सेकेंड सिनो जैपनीज वार कब से शुरूबा जुलाई 1937 से 1945 तक मार्को पोलो ब्रीज इंसिडेंट रिजल्टेट इन फूल स्केल वार बिट्विन चाइन जपान देखो यह आप यह जो हिसा आप देख रहे हैं यह मैंचुरिया वाला हिस्सा है यह आप यहां देखो पेकिंग देख रहे हो बीजिंग यह नॉर्थ कोरिया सौथ कोरिया आप देख रहे हैं यह जपान देख रहे हैं जपान ने इस इस इलाखे को अपने कबजे में ले लिया था चाइना का इलागा है तो मार्को पोलो घटना से यहां दोनों देशों में ज सीज होस्टलीटी मतलब सीज फायर किया आपस में जगड़ा बंद किया टू फाइट दौन इनमी दोनों पार्टियां सहमात हो गई कि चलो भी आप ग्री युद बंद करो तो ग्री युद लगबक साथ आठ वर्सों से चल रहा था दोनों ने समझाता किया कि पहले जापान क था नहीं बस नाम का दिखाने के लिए चाइना के लोगों को दिखाने के लिए कि देखो जापान ने हमला किया तो हम लोग आपस में लड़ना बंद कर रहा है ऐसा दिखाने के लिए एक घटना और है जियान इंसिडेंट है एक बहुत ही महसूर घटना है जियान इंसिडे उनके ही officials ने अफरन कर लिया बोला कि भाई साहब आप CPC से लड़ने में ब्यस्तो आप अपने ही लोगों से Communist Party के लोगों से अपने Alliance के पूर्व सहयोगी से लड़ने में ब्यस्तो जबकि दूस्मन जपान आप पर हमला कर रहा है तो च्यांका इसे को अफरन किया गया केमटी की नेता को और इनसे जबरन ये सीज फायर करवाया गया कि भाई अप लोग लड़ना बंद करें इस बात पर आप समत होईएगा तभी आपको हम लोग छोड़ेंगे तो च्यांका इसे एक मान गया कि ठीक है भाई हम लोग सिपीसी से लड़ना फिलहाल कुछ दिन के लिए बंद कर देते हैं तो यह जियान एक्सिडेंट है कि ऐसी अस्तीती में सुमझलो की दोनों पाटियों का दुवारा से गठवंदन होता है सकेंड उनाइटेट फ्रेंट बनता है चलिए आगे देखते हैं कि यह रैप आफ नेंजिंग है ना 1937 में जब जपान ने हमला किया चाइना पर तो नेंजिंग जो केम्टी का जो गड़ था उहां पर बहुत बहुत भारी मात्रा में लोगों को संक्ष बड़ी भारी संख्या में लोगों को मारा जाता है देखो एक चाइनीज सोल्जर और पास कितने सारी ला से पड़ी हुई हैं के और यह देखो एक प्रिजनर ऑफ वार को कैसे जपानी जो यह आज आफ देख रहे हैं कैसे तक चाइना और जपान का रिस्ता इस घटना के खरण खराब है अज भी जपान से माफी की मांगी जाते की आपप माफी मांगी कहानियां बहुत-बहुत बड़ी सारी किताबे रेप आफ नैंजिंग के ऊपर लिखे गई है यह 1937 की घटना है वें जपाइन अटेक्ट चाइना और लेकिन इसी घटना के कारएं इनका सिविल वार भी रुग गया पसमें लड़ना इन लोंग ने बंद किया के मटी सीपीसी है वो विश भर में आज तक छपती है और आज तक जापान को इसके लिए सर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है अब देखो यहां पर growth of CPC communist party का growth यहां से शुरू होता है communist party के नेता है माओ जिदॉंग जिनका पुरे दुनिया भर में जिनका नाम है जिनका जिक्र है अना माओ वाद का जो विचार है या जो गुरिला वार का जो सैली है यही माओ है और यह माओ है और यह जो इन लाए है पहले यह सिनियर हुआ करते थे माओ के बाद में जुनियर हो गए जो इन लाए दोनों की साथ में अब तश्वीर देख रहे है तो देखो एक तो माओ का leadership जब long march हुआ जब revolutionary army से बचकर यह नौर्थ में भागे तो इनकी एक तो popularity बढ़ दन हो गया तो इस वक्त को CPC ने अपने फाइदे के लिए यूज किया देखो जपान कोई भी विदेशी सक्ती हमला किस पर करेगी सरकार पे सरकार किस कि की की तो केम्टी कमजोर होते जा रही थी जपान से लड़ने में सकेंड वर्ड वार सुरू हो गया था 1937 में एक तरह जपान से जपान मतलब एसे तो 1939 माना जाता है वो पॉलेंड वाली घटना जो है जर्मानी और पॉलेंड के घटना लेकिन एसी अ में यह घटना महत्मुन मानी जाती है अ मारको पॉलो ब्रीज इंसिडेंट से घटना शुरू ही जपान चाइना के बीच में तो केम्टी की सरकार बेस्ती जपान के रोकने में चुकिए असली सरकार तो यह है तो केम्टी कमजोर हो रहे थी उपर से सीपी सी के लोग भी आपस में कभी-कभी जगाड रहे थे अलाइस नाम का था वास्तविक एलाइस नहीं था भी हम लोगों ने थोड़ी दर पहले देखा था तो के अर्पान से भी लड़ रहे थे प्लस वांपंतियों से भी लड़ना पड़ रहा था धीरे धीरे यह खोकले होते जा रहे थे कमजोर होते जा रहे था और इस मौक्य को भुनाया किसने सीपी सी ने देखने क्या होता है कम्यूनिस्ट टुक एडवांटेज अफ दे केम्टी प्री अकुपेशन बिद जैपनीज जैपनीज के साथ हुल्जे वे थे केम्टी के लोग और इसका फाइदा उठाया सीपी सी ने टू गेन एज सी पी सी कॉंसलेडेटेटेट इट्स पोजिशन इन दे नौर्थ यह य सजार से बढ़कर शवा लाक हो चुकी है आठ वर्सों के अंदर मिलिटरी जो है वह तीस जार से बढ़कर दस लाक हो चुकी है इसके अलावा लगबख दस्याल मिलिशिया गृप है ऐसे आम लोग हैं किसाना लोग हैं den a की से लिए दस लाक से लोगों का सैना तो में समाप्त होगा तो कि यूद को इन से जूजना है और केम खुद को मजबूत बनाए जा रही है कि इसमीज देखो जब यनान में उन्होंने बेस बना लिया तो उस दोर में माओ बहुत बड़े नेता बनके उभरे और अपने विचारधारा को लोगों तक परोशा है ना यह देखो माओ की तस्वीर है लॉंग मार्च के दौरान जब वो नौर्थ की और यात्रा कर रहे थे यह देखो गौवाले को यह कुछ इच्छा दे रहे हैं अपने विचारधारा से परिचे करा रहे हैं अब सवाल है कि माओ का या सिपीसी का इतना ग्रोथ क्यों हुआ कॉमिनिस्ट पार्टी का इतना ग्रोथ क्यों हुआ यह जो निशनलिस्ट पार्टी थी केमटी उसका समर्थन लोग क्यों नहीं कर रहे थे देखो दो तीन बाते हैं केमटी उनिसो गई थी सत्ता में ना बेयां गवर्मेंट को हटा कर उसके बाद इन्हों ने ग्रियोद शुरू कर दिया अपने ही लोगों के खिलाफ सीपी से के खिलाफ तो लोगों में नाराजगी थी 37 तक या ग्रियोद में उलजे रहे 37 के बाद जपान से युद शुरू हो गया यह 45 तक चलने वाला उनी सो 45-46 तक जपान के साथ सिनो जैपनीज वाड टू और यहां सिपी सी सिविल वार लड़ सिपी सी के साथ सिविल वार हो रहा था तो ऐसे माव ऐसे अस्तिती में यह विकास के काम या जनता के काम या अर्थवश्था के काम पर केमटी ध्यान ने दे पा रही थी अर्थवश्था की हलाद बहुत खर है उनको मुफ्त जमीन देने की बात करते हैं कि आप हमें जिता दो हम आपको जमीन देंगे और इस तरीके से बहुत सारे पर्चे बटवाया जाते हैं देखो नौर्थ में वाले इलाके में जो रूरल छेतर है जो ग्रामीन छेतर है यहां यनान में लोगों ने अपना बेस ब सब्सक्राइब रखते थे सब्सक्राइब तो देखते हैं क्या-क्या घटनाएं होती है कि प्रॉमिस ऑफ लैंड टू पूर फार्मर्स जमीन देने का वादा करते हैं गरीब किसानों को दे पिजेंट्री एंड नॉट दप प्रोलेट्रियेट आर दा रिबोलुस्नरी वैं मजदूर देखो वो जो माक्सवाद की जो अवधारना है वो पश्चमी देशों से निकल कर आई और वहां तब तक जो इंडस्ट्रियल रिवॉलूशन हो चुका था लेकिन चाइना में इंडस्ट्रियल रिवॉलूशन तो हुआ नहीं था तो यहां मजदूर वर्ग से दि अन्दोलन का यह वो मतलब यह बिंदू है जिस पर अंदोलन होना चाहिए ना की मजदूर वर्ग तो यहां पर यह जो मूल वाँमपंत विचारधार हो से एक अलग किसम का ये प्रयास करते हैं 10 की वाहं पंत को लाघू करते हैं विचारधार को प्रचारीत करते और कि अन्यूव स्ट्रीम ऑफ कमिनेजम डिफरेंट फ्रों माक्सिजम माक्स को मानते थे लेकिन उससे थोड़ी अलग गुरिला वार्फेयर ऑफ कॉम्मिनिस्ट गेंड पूपट पॉपलरीट गुरिला वार्फेयर क्या होता है कि आमने सामने की लड़ाई नहीं दुश्मान प बिचा कर जंगलों में चानक से बंब फिक कर इस तरह से वह हमला करते हैं फरार हो जाते हैं वह माओं के विचार से प्रेरी थे इसलिए उनको माओ वादी कहते हैं तो यह जो माओं का जो गुरिला वार्फेयर था ये लोगों में बड़ी प्रसिध्धी प्राप्त कर रहा था अंदा अधर हैंड असकॉर्ज अर्थ पॉलिशी ओफ निशनलिस्ट एड़े टू एंटी गवर्मेंट सेंटिमेंट असकॉर्ज का रत होता है जलाना अभी असकॉर्ज अर्थ पॉलिशी क्या होता है समझोगे इसको देखो मान लिजे कि जपान ने हमला किया नैंजिंग पर जपान ने हमला किया नैंजिंग पर केमटी की सरकार यहां बैठी थी इनको भागना पड़ा केमटी यहां से भाग कर यह चुंकिंग चले गए थे आते हैं उस पर तो जब यह किसी सहर को छोड़ कर केमटी की सेना यह लोग भाग पीछे हट रहे थे तो उस्पोरे एलाके को जला देते थे ताकि जो पूलों बस लुए होता है कि वो कि बिस्ते प्वॉटरी को दो आएंगे तो रहेंगे कहा किसी सहर को ब्रभाद कर दो थाकि वो यूज ना कर सेबुटाज कर दो अपने ही चीजों को चति कर दो तो भाया इससे दुस्मन को तो दिक्कत होगा ही होगा लेकिन आप जिसको राक करके बढ़ रहे हो इसमें आपके लोग भी तो बरबाद होंगे उनको भी तो कस्थ होगा लेकिन यह स्कॉर्च पॉलिशी पर काम कर रही थी की सरकार की सेना जब जब इनको पीछे हटना परता था यह उस इलाके को ब्रबाद कर दे रहे थे ताकि दुस्मन USB का उप्योग ना करें लेकिन अ Davriel यह सें लड़ रहे हैं लेकिन यह किस तरह बड़े ते चुप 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 के लड़ते थे गुरिला वार्फेर और इ चाहिए तो CPC का एक स्वभाविक सा ग्रोथ और लोगों में लोग प्रियता बढ़ रही थे चलिए आगे देखते हैं तो Second World War चलता है बाबू 1937 से मतलब चाइना के परिप्रेश में 1937 से 1945 तक 1945 में जपान की हार होती है जपान हट जाता है अब आगे की घटना सब्सक्राइब और निशनलिस्ट के बीच वापस से ग्रियूद सुरू हो जाता हलांकि खतम तो हुआ ही नहीं था यह तो चली रहा था वह कम हो गया था लेकिन अब फिर से फुल स्केल पर ग्रियूद सुरू हो जाता है वर्ल्ड वर्क समापत हुआ जपान पीछे हट गया जपान को हरन मानना पड़ा दोनों में ग्रियूद दुवारा से रिज्यूम हो जाता है शुरू हो जाता है अब एक मज़िदार कहानी है और यहां पर पल्रा भारी होने व का ता आज जब वर्ल्ड वर्ट फूमें जपान की हार होती है जपान को हार का सामना करना पड़ता है तो क्यम्सी की सरकार जो नेंजिंग में बोलती है अच्छा यह इलाके पर कबजा कर लिया किसने रसिया ने मतलब जपान को हरा के रसिया ने अपने नियंत्रन में ले लिया तो नैंजिंग में केमटी की सरकार ने बोली कि भीया रुको हमारी सेना जाती है तुम हमारा इलाका हमको सौब तो फिर तुम चल जाना रसिया बोला ठीक है भाई अपनी सेना को भेजो इनकी सेना बढ़ती है लेकिन रसिया क्या है कॉम्मिनिस्ट देश था वंपंती देश था इन्होंने इनको यनान में जो बैठे वे थे ना आपके पहनी से Safari इन को पहले ही सोचित कर दिया कि और इस इलाखे पर अपना कबज जमालो से पीची के लोग से पिसे के सेना पहले पहुच्टी है और इनों वापस यहां पर काबीज हो जाते हैं वंपंति ना रसिया तो अभियसी वात है वंपंतियों की साहिता देगा यह तो राष्टवादी पाटी थी अलांकि दोनों को गडवंदन जो पहली वार हुआ था 1922 में रसिया नहीं करवाया था केम्टी को सरकार बनाने मदद रसिया नहीं किया था पहली वार गवांग्जों में केम्टी की सरकार को रसिया नहीं समर्थन दिया था अब यह CPC को मैंचुरियाव में पहुंच को सौप दिया गया रसिया ने सौप दिया CPC को साथी साथ जपान से जितना यहां हथियार बरामद हुआ था वो सारा हथियार रसिया ने सौप दिया CPC को इतना ही नहीं अपने तरफ से भी बहुत हथियार दिया CPC को भाया केमटी तो ऐसे ही लड़ते लड़ते जपान से कमजोर हो चुकी थी और सीपीची से उपर से और रसिया ने इतना सारा समर्थन दे दिया जपान से प्राप्त और छीना गया हथियार भी इनको दे दिया उब्यसी बात है इनका पलड़ा भारी हो गया अब जो वर्ड वार का सुरी पन कॉमिनिस्टों को दे दिया सिपीची को कि देखो इन 1946 1946 में वर्ड वर समात्वाने के बार डिस्पाइट रिपीटेड रिक्वेस्ट बाई च्यांकाई शेक रसिया पूल डॉट अफ मंचूरिया च्यांकाई शेक ने बहुत कहा रसिया को कि भाईया थोड़ा दे दुखा दिया और वो मंचूरिया से निकल गया और मंचूरिया किसको सॉप दिया सिपीची को सॉप दिया सिपीची गेंड अपर हैंड सिपीची को अपर हैंड मिल गया इनका इनका पल्रभारी हो गया वंपंथियों का कम्यूनिस्ट पाटी का निन निशनलिस्ट वेर फो करना पड़ा तैवान फॉर्मोशा तैवान का पुराना नाम फॉर्मोशा है अब यहां तस्वीर को देखो यह जो आप हरा वाला इलाका देख रहे हैं यह वाली इलाका यही बस बस गया है केमटी के पास और बाकी पूरा का पूरा इलाका जो है पूरा जो मेल लेंड चाइन है यह Communist Party of China माओ के पास चला गया कि तैवान का ही पुराना नाम था फॉर्मोसा जो अभी हम लोग देख रहे थे लेक्रेंर ु certainty है और यह हुन हुदा 17-चान के के पर तो आधिकारी सरकार था वर्डबार के टाइम और यह तो वामपंतियों को रस्याने सपोर्ट किया इतने हत्यार वगरत दे मंचुरिया से होते हुए यह सारा इन लोगों ने इनको खदेर-खदेर कर यहां बगा दिया, अब कई महने तक जो नैंजिंग से जब यह सरकार यहां सिफ्ट हो रहे थी, चुंकिंग से, तो कई महनों तक कमटी ने पूरा का पूरा सरकार को ही सिफ्ट कर दिया, कि पूरा इलागा तो बंपंतियों के पास चला गया था सारे हतियार ओफिसे तमाम चीजे पूरी सेना जनता तो लाखों की संख्या में लोग कई महिने लगे थे हवाई जहाज और पानी जहाज से सारा समान यहां ढोने में तैवान में आज तलक केमटी कहती है कि चाइना की असली सरकार हमी हैं वास्तविक सरकार हमी हैं यह जो सिपीसी बैठी वी है उनिकी से यह फौर सरकार है यह तो हिंसा के बल पर आई है तको के जब जिंगायार बुलिसों हुआ था इजब 32 में के म्ती बनी सणियाथ से pathway बनाया फिर 1921 में गौंगजू में सरकार बनाई फिर चाइना को रियूनिफाई किया तो सारा कम तो केमटी ने किया था इसमें तो कोई दोराई नहीं तो जिंगाई रोभुलूशन का जो राजवन्स को खाल के फेका गया उसके असली जो हकदार थे वो सनियात सें थे और उनकी पार्टी थी तो इस लिहाज से केमटी का करता है एक अक्टवर उनिश्व नश्चास को नीचे जो तस्वीर देख रहे हैं यह माओ है माओ प्रोक्लेम्ट फांडिंग आफ पी एर सी माओ ने पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना चाइना का जो आज का अधिकारिक नाम हो क्या है पी आर सी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना और सनीय तिरवार ने जो घोषना किया था कब ایک जनुवरी उनिश्व बारा को जिंहाई रेवरुशन के बाद उसका नाम था रिपब्लिक ऑफ चाइना तो यह दो अलग अलग नाम हैं रिपब्लिक ऑफ चाइना कि जो 1912 को सनीय तिरया ता घोषना और माओ ने 1 59 बजन कर नाम दिया पीपल्स रिपब्लिक एफ चायना पी रसी तो यह चाइना है taiwan है तो केंटी बाले लोहकं तैवान में है तो इसका जो असली सब्सक्राइब करते हैं कि उनकी असली सब्सक्राइब कि निश्नलिस्ट कंटिनूड क्लेमिंग टुब लेजिटिमेट गुवर्मेंट आफ चाइना रास्टवादी दावा करते हैं क्या उनकी असली सरकार है अच्छा यह सब घटना देखो वर्ल्ड वार टू के बाद की है असली सरकार तो केमटी ही थी उसमें तो कोई दो रहे न यूए नो भी इसी सरकार को मानती थी यूनाइटेट नेशन भी इसी को मानती थी कि असली सरकार है और यह जो सरकार है पीर सी में जो चाहें सीपीची की वंपंथियों की सरकार है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना में यह तो फेक है यह तो हिंसा के बल पी आई है पॉब्लिक आफ चाइना इसी को माना जाता था लेकिन युनाइटेड नेशन जनरल एसेंबली यू एन जी ए ने उनिशो एक तर में पी आर सी को एडमिट कर लिया स्विकार कर लिया कि असली चाइना ये है बड़ी वाली जो मेंलेंड चाइना जिसको बोलते हैं और आरो सी पॉब्लिक आफ चाइना को यूएन उसे से बरखास कर दिया गया तो आज जो ताइवान है या रिपब्लिक आफ चाइना है ये जो छोटा सदीप है इसको यूएन उसे बरखास कर दिया गया उनिशो एक खतर में और पीपल्स रिपब्लिक आफ चाइना को सामिल कर लिया गया आज तक यह दावा चल रहा है आज भी जगड़ा है यह फर्स्ट हिस्सा हुआ चाइनीज रिबॉलूशन का उनिस सो उन्चास के बाद की घटनाएं क्या है आज तक यह हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे आज होप आपको वीडियो पशंद आया हो मेरा नाम और वो एक आदेश होता है कि आप अपना काम जारी रखिए तो आदेश दें कि मैं अपना काम जारी रखूँ अगर आपको मेरा काम पशंद आया तो कैंडली वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बहुत बहुत शुक्रिया सभी को